साथियों हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी तकि आपको सिक्षक भरती से जुड़ी अपडेट हमारे चैनल के मध्यम से मिलती रहे देखे थमनेल को देखकर आपको समझ में आही गया होगा कि हम 36 गर्षक भरती अपडेट के बारे में चार्चा करने वाले ह एक कहना ची वाट्साप में खबर वाइरल हो रही है जिसमें कहा गया है साथियों कि 22 मार्च के पहले सिक्षक भरती की पोस्ट नहीं आएगी क्या है वो वाइरल खबर पहले हम उस पर आते हैं तो देख सकते हैं यह जो वाइरल खबर है मंत्राला के सिक्षवी भाग में मेरे परिचीत के एक अधिकारी से सिक्षक भरती नोटिफिकेशन को लेकर अभी हाल ही में मेरी चर्चा हुई है उनका कहना है कि 22 मार्च के सुप्रीम कोट के सुनुआई के पहले कोई भी भरती नहीं आएगी 22 में इस परिच कहा जा रहा है कि 22 मार्च के पहले कोई भरती नहीं आएगी कुछ भी कर लो जितना भी धरना कर लो अंदोलन कर लो सरकार सुप्रीम कोट के इस आखरी फसले के इंतजार में है सुप्रीम कोर्ट 22 मार्च को जो भी फशला सुनाता है उसके दो चार दिन के अंदर उसी नियाम के अनुसार रोकी हुई सारी भरती आना चलो हो जाएगा मैंने पुछा कि शिक्षक भरती इस वर्ष आएगा भी की नहीं उनका कहना है कि एस आई के बाद सरकार के लिए कोई टॉप प्रियॉर्टी का है तो वहाँ सिक्षक भरती का है अर्थात कोई भी भरती आये या नाया लेकिन 200% सत्य है ताय है कि सिक्षक भरती आना उन्होंने बताया कि शिक्षविभाग में शिक्षग भरती को लेकर पूरी जो कागची काम है वो पूरा तयार है बस सुप्रीम कोट के फैसले दो-चार दिन के अंदर भरती ततकालिक आरक्षण नियम नुसार जारी कर दिया जाएगा अगर सुप्रीम कोट आगे की तारीख में डेट देगा तो भी सरकार 50% के अनुसार ही 2-4 दिन के भीतर में भरती चलू कर देगी 22 मार्च लास्ट डेडलाइन है सरकार का यह जो वाइरल खबर है मैंने उनसे पूछा कि हम अभी आगे शिक्षक भरती के लिए आंदोलन करने वाले हैं वो सही है कि नहीं उससे क्या सरकार प्रेसर में आएगी भरती जल्दी लाएगी उनका फिर से वही कहना है कि 22 मार्च के सुप्रीम कोट के सुनवाई के पहले भरती आना ना मुमकिन है और आंदोलन पर बोले ये आंदोलन का कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला भरती मार्च लास्ट वीक अपरेल फर्स्ट वीक के में ही आनता है तुम लोग अपना अगर पढ़ाई लिखाई छोड़कर ये सब काम नहीं तुम्हें नहीं करना चाहिए क्योंकि जब मार्च लास परहाई पर फोकस करो शिक्षक भरती को आने से कोई फर्क नहीं परते हैं कोई नहीं रोक सकता वाकर ही रहेगा तो साथियों इसमें ये जो वायरल खबर है इसमें यहीं बात निकल कर सामने आ रही है कि 22 मार्च के पहले कोई भी भरती नहीं आएगी क्योंकि 22 मार्च को नारक्षान को लेकर अंतिम सुनवाई होना है और वहीं से जो फैसला आएगा उसके हिसाब से आएगा देखी यह कहां तक सच है यह कह पाना मुष्किल है जिस कंडिडेट ने भी यह लिखा है बताया है वो किस अधार पर यह सब बातें कह रहे हैं वो भी बता पाना मुष्क कि शिक्षक भरती आएगी 200 प्रतिस्ट आएगी बिल्कुल चुनाओ के पहले में ये बात मैं भी हमें सब बोलता हूँ चुनावी सत्र है और शिक्षक भरती को कोई नहीं रोक सकता शिक्षक भरती आएगी क्योंकि शिक्षक भरती छोटी मोटी भरती नहीं है 12,489 बहुत बड़ा पद होता है साथियों ये उनके लिए कहना ची एक ऐसे चाबी की तरह है जिससे कि वो लाखो युवाओ साथ ही साथ उनके परिवार के सदस्यों को भी वो अपने मुठी में कर सकता है सरकार तो सिक्षक भरती आएगी 100% आएगी बसरते दूसरी बात ये है कि जो बाइच मार्च तक नहीं आएगी ये अभी कह पाना मुझकिल है लेकिन जहां तक ये वायरल न्यूज है वास्ताव में हर इंसान हर वो बिरुजगार यहीं सोच रहा है ऐसा इसलिए क्य सभी यहीं मान के चल रहा है कि 22 मार्च के पहले नहीं आएगा क्योंकि 22 मार्च को आरक्षड पर सुनवाई होना है और ये सरक गई ये जो वायरल हुआ है उसमें कहा गया है कि 22 मार्च अंतिम है यदि 22 मार्च को सुनवाई हो जाता है तो भी अच्छी बात है और नहीं होत है तो 50% की अधार पर वेकेंसी आएगी लेकिन अंतिम समय है 22 मार्च ही अंतिम है आपको 22 मार्च तक इंतजार करना पड़ेगा उसके बाद वेकेंसी आना तय है ऐसा कहना है इस वाइरल खबर पर लेकिन जो भी हो साथ ही हम भी इंतजार कर ही सकते हैं है न क्योंकि इतने दि पर इंतजार करके देखते हैं भलहें इंतजार बेहद मुस्किल है लेकिन तयारी जो आपको मिल रहा है उसमें आप तयारी करो यह सच बात है साथिओं अगर वेकेंसी आ गई ना तो आपको पढ़ने का जादा समय नहीं मिलेगा इसलिए आपको तयारी करते रहना है क्यों आप सभी अपनी तैयारी से पिछड जाओगे उस इस्थीति में यदि आप पस्ताते रहोगे तो सिर्फ पस्ताते रहोगे पस्ताते रहोगे तैयारी भी करते रहना बेहत जरूरी है साथिओ ये खबर भल ही किसी WhatsApp ग्रूप के माध्यम से वाइरल हुआ है उस साथि का भल ही भाग में परिचाय रहा हो किसी अधिकारी से हो या सहाया ग्रेतिन से या किसी भी आला अधिकारियों से उनका परिचाय रहा हो उसी के अधार पर उन्होंने ये बातें कही है लेकिन अभी तब तक इस बात को सत्य नहीं कहा जा सकता जब तक इसका कोई साक्ष न हो सिर्फ परिचर्चा करके अगर बोल दें वो भी सहीं नहीं है हर इंसान ऐसा बोल रहा है हर किसी से आप पुछोगे आरक्षार की मुद्दे को लेकर वो भी यही बोलेगा कि 22 मार्च को सुप्रीम कोट की सुनवाई है उसके पहले नहीं आएगा इसलिए मैं भी यही बात आप से या इस दिन आएगी ऐसा मैं कभी नहीं गाता हां लेकिन मैं यह हमेशा बोलता हूं साथियों तैयारी कीजिये करते रहे क्योंकि वेकेंसी जब आएगी न तो आपको टाइम नहीं मिल पाएगी हमारे साथ आप निरंतर जूर सकते हैं हम अपने चैनल के माध्यम से साथियो चार विशय की सहायक शिक्षक की यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको चार विशय की handwriting notes मिल रही है PDF format में आपको मिलेगा 300 रुपाय में कई साथी बोल रहे हैं सर 270 था लेकिन आप discount हमने खतम कर दिया है दिपावली के आसपास था तो 300 रुपाय में आपको चारों विश है परियावरण है घडित है और अंग्रेजी है यह चार विशय सहायक शिक्षक के notes यदि आप खरिदना चाहते हैं तो आपको इसक्रीन पर एक number 100 हो रहा है देख सकते हैं 888-3973-0092 यह number है आप इस number पर contact कीजिए और आप जो फीश रखा गया है उसको pay करके PDF notes आप प्राप्त कर सकते हैं हजारों साथियों ने हमारे notes खरिद रखा है यदि आप अभी तक हमारे notes नहीं खरिदे हैं साथियों तो अभी call करें और अभी notes खरिदें जहिन